नमस्कार, BKC GURU CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 5वीं गणित से At grade अभ्यास पुस्तिका का हल, पाठ 14, कितना बड़ा कितना भारी। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, हमारे दिन की शुरुआत सुबह से होती है। सुबह उठते ही पानी का उपयोग हम प्रतिदिन करते हैं, जिसमें पानी पीने के लिए, नहाने के लिए, शौच के लिए, कपड़े धोने के लिए, बर्तन धोने के लिए, खेती के कार्य आदि प्रमुख हैं। प्रायः पानी को बर्तन, बड़े बर्तन से बाहर निकालने के लिए छोटे बर्तन का उपयोग करते हैं। एक मटके में पानी भरा हुआ था और एक प्यासा कौवा उसके आसपास घूम रहा था। यह कहानी आपने बहुत सुनी होगी। उसकी चोंच पानी तक नहीं पहुंच पा रही थी। कौवा ने युक्ति लगाई। आसपास पड़े कुछ कंकड़ों को कौवा ने मटके में डालना शुरू किया। हर कंकड़ के डालने से मटके से भरे पानी का स्तर थोड़ा ऊपर आ जाता था। आप किसी गिलास में ऊपर तक पानी भरिए और उस गिलास में कुछ कंचे डालिए, क्या होता है, क्या होगा? इस पर अपने साथियों से चर्चा करें कि वास्तव में यदि पहले से गिलास भरा हुआ है तो जैसे ही हम कंकड़ डालेंगे तो पानी और भी बाहर आने लगेगा। एक कांच के गिलास में आधा पानी भरिए और जिस स्तर तक पानी भरा है उस पर कोई निशान लगा लीजिए। पानी से आधे भरे इस गिलास में एक कंचा डालिए और पानी के स्तर को देखिए। इसी गिलास में एक एक करके कुछ कंचे डालिए तथा पानी के स्तर में आ रहे अंतर को देखिए। साथियों से चर्चा कीजिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। किसी डॉक्टर को आपने इंजेक्शन लगाते देखा ही होगा। डॉक्टर पहले बड़ी बोतल से इंजेक्शन से लगे माप के बराबर दवाई निकालते हैं, फिर उतनी मात्रा की दवाई को जरूरतमंद के शरीर में पहुंचाते हैं। आपके स्कूल में पहली से पढ़ने वाले बच्चों का बस्ता देखिए और आपकी कक्षा के बच्चों का बस्ता भी देखिए। क्या दोनों बस्ता के नाप में कोई अंतर दिखाई देता है? इसी तरह से एक माचिस की खाली डिब्बी लीजिए और इस खाली डिब्बी को हाथ में उठाकर उसके भार का अनुमान लगाइए। माचिस की खाली डिब्बी में एक एक करके तीलियां भरते जाइए। माचिस की डिब्बी तीलियों से पूरी भर जाने के बाद क्या उसमें और तीलियां भरा जा सकती हैं? तीलियों से भरी माचिस की डिब्बी को हाथ में उठाकर उसके भार का अनुमान भी लगाइए। खाली डिब्बी और भरी डिब्बी के भार में क्या अंतर अनुभव हो रहा है और क्यों, इस पर चर्चा भी कीजिए।
माचिस की कुछ खाली डिब्बियाँ लीजिए और एक मिठाई वाला खाली डिब्बा लीजिए। मिठाई के इस डिब्बे में एक एक करके माचिस की डिब्बियाँ इस तरह से व्यवस्थित रखिए कि डिब्बा पूरा भर जाए। पूरे भरे डिब्बे से माचिस की डिब्बियों को एक एक करके बाहर निकालिए और उनकी गिनती संख्या कीजिए। क्या कह सकते हैं कि मिठाई के डिब्बे की क्षमता माचिस की इतनी डिब्बियों के बराबर है। सेब, आम, अंगूर से भरी पेटियों के विषय में भी क्या ऐसा कहा जा सकता है कि मिठाई से भरे डिब्बों की क्षमता मिठाई के कितने टुकड़े बराबर पीस के बराबर है, इस पर चर्चा करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कितने पीस के बराबर है। तो देखिए, जोड़िए वाला हमारा एक सवाल है, 26 किलोग्राम दो सौ बावन ग्राम में हमें तिरपन किलोग्राम 735 ग्राम को जोड़ना है। तो सबसे पहले हम ग्राम से ग्राम को जोड़ लेंगे। दो और पाँच को जोड़ा तो दो और पाँच सात हो गया। पाँच और तीन को जोड़ते हैं तो आठ हो जाएगा। दो और नौ को जोड़ेंगे, सात को जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा। इसी प्रकार आप देखिए छः और तीन को जोड़ा तो नौ हो गया, दो और पाँच को जोड़ा तो सात हो गया। जहाँ किलोग्राम है उसके नीचे किलोग्राम लिख देंगे, जहाँ ग्राम है उसके नीचे ग्राम लिख देंगे। तो हमें उत्तर प्राप्त हुआ 79 किलोग्राम और कितना ग्राम, नौ सौ सत्तासी ग्राम। ये हमें उत्तर प्राप्त हुआ। चलिए दूसरे वाले सवाल में जोड़ते हैं। अब हमारे पास लीटर और मिलीलीटर के रूप में सवाल है। तो देखिए सबसे पहले जीरो से पाँच को जोड़ेंगे तो पाँच आ जाएगा, पाँच से दो को जोड़ेंगे तो सात आ जाएगा, दो से एक को जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा। ये क्या है? ये है मिलीलीटर। अब देखिए पाँच से पाँच को जोड़ेंगे दस की शून्य हासिल का एक, छः और दो आठ और एक हो गया नौ, और इसके आगे मात्रक क्या है? लीटर है, यानी नब्बे लीटर तीन सौ पचहत्तर मिलीलीटर, ये हमें माप प्राप्त हुआ। ये हमारा आंसर है। इसी प्रकार अब हमें घटाना है, तो घटाने के लिए देखिए सबसे पहले यहाँ पर 625 ग्राम है और यहाँ से 745 ग्राम है। तो जब भी हम जानते हैं कि ऊपर वाली संख्या यदि छोटी है तो हम यहाँ से एक किलोग्राम उधार ले लेंगे। एक किलोग्राम उधार लेंगे तो वो ग्राम में बदल के कितने ग्राम हो जाएगा? एक हज़ार ग्राम हो जाएगा, क्योंकि एक हज़ार ग्राम बराबर एक किलोग्राम है। तो एक किलोग्राम को हम किसमें बदल देंगे? एक हज़ार ग्राम में बदल देंगे। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? ये एक को यहाँ जब लिखेंगे तो एक हज़ार छः सौ पच्चीस, पाँच में से पाँच गया शून्य, दो में से चार नहीं जाता, एक उधार ले गए, बारह में से चार गया तो आठ, और यहाँ पर सोलह से एक उधार जा चुका था, पंद्रह में से सात गए तो आठ, आठ सौ अस्सी ग्राम। अब किलोग्राम में देखिए कितना बचा, किलोग्राम में हमें बचा यहाँ चार है क्योंकि एक उधार जा चुका है, चार में से तीन गया तो एक और चार में से दो गया तो दो, इक्कीस किलोग्राम आठ सौ अस्सी ग्राम हमारा आंसर है। अब देखिए अगला सवाल यहाँ पर है, पैंसठ लीटर 920 मिलीलीटर में से 35 लीटर 415 मिलीलीटर को घटाना है। तो देखिए कैसे घटाएंगे हम, तो देखिए यहाँ पर जीरो, जीरो में से पाँच नहीं घटता, एक उधार ले लेंगे, दस हो जाएगा, दस में से पाँच गया तो पाँच, यहाँ एक में से एक गया तो शून्य, नौ में से चार गया तो पाँच, पाँच सौ पाँच मिलीलीटर आ गया। अब यहाँ देखिए लीटर में पाँच में से पाँच गया शून्य और छः में से तीन गया तो तीन, तो तीस लीटर पाँच सौ पाँच मिलीलीटर ये हमारा आंसर है। अब देखिए आगे, एक गाड़ी में सौ किलोग्राम की एक गेहूं की बोरी, पैंतीस किलोग्राम की चावल की एक बोरी, सत्तर किलोग्राम की एक अलमारी तथा बीस किलोग्राम की एक मेज रखी है। गाड़ी में कुल कितने किलोग्राम सामान रखा है? तो देखिए सबसे पहले सौ किलोग्राम क्या है, गेहूं है, सौ किलोग्राम गेहूं। फिर चावल कितना है, चावल है पैंतीस किलोग्राम, चावल है पैंतीस किलोग्राम। फिर सत्तर किलोग्राम अलमारी है, अलमारी कितनी है, सत्तर किलोग्राम। फिर आगे देखिए बीस किलोग्राम की एक मेज रखी है, मेज कितने किलोग्राम की है, बीस किलोग्राम की। अब पूरे को जोड़ देंगे हम तो ये हो गया जीरो पाँच पाँच, तो ये पाँच ही है। फिर ये तीन सात दस और दोबारा की दो हासिल का एक, एक और एक दो, दो सौ पच्चीस किलोग्राम, दो सौ पच्चीस किलोग्राम सामान रखा हुआ है। ये हमारा आंसर है। इसी प्रकार देखिए प्रत्येक एक रुपए के, यदि एक रुपए के दस सिक्कों का वजन अड़तालीस ग्राम है तो ऐसे ही सौ सिक्कों का वजन कितना होगा? तो चलिए एक रुपए के कितने सिक्के हैं हमारे पास, दस सिक्के हैं। दस सिक्कों का वजन कितना है, अड़तालीस ग्राम है। अब यदि सिक्कों की संख्या सौ कर रहे हैं, हम एक शून्य यहाँ बढ़ा रहे हैं तो यहाँ भी हम एक शून्य बढ़ा देंगे, चार सौ अस्सी ग्राम आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसी प्रकार देखिए सौ मिलीमीटर के मापक बर्तन से एक लीटर का बर्तन कितने बार में पूरा भर जाएगा?
एक लीटर यानी एक हज़ार एम एल, एक लीटर यानी एक हज़ार एम एल। और हमारे पास मापक क्या है? सौ एम एल का है। सौ एम एल के मापक से एक हज़ार एम एल कितने बार में भर जाएगा? तो जो एक हज़ार एम एल है वो रहेगा ऊपर और सौ एम एल रहेगा नीचे, दो शून्य से दो शून्य कट जाएंगे, दस बार में भर जाएगा। कितने बार में भर जाएगा? दस बार में। ये हमारा आंसर है। अगला है एक किलोग्राम एक हज़ार ग्राम, तो दस हज़ार ग्राम में कितने किलोग्राम होंगे? देखिए एक शून्य यदि हम यहाँ बढ़ा देते हैं तो दस हज़ार ग्राम हो जाएगा, यहाँ भी एक शून्य बढ़ जाएगा, दस किलोग्राम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अब देखिए एक गिलास में छह कंचे डालने पर पानी का स्तर तीस मिलीमीटर ऊपर उठ जाता है, तो साठ मिलीमीटर ऊपर उठाने के लिए कितने कंचों को गिलास में डालना होगा? तीस उठ रहे हैं छः कंचे में, तो तीस दूनी साठ उठेंगे, छः दूनी बारह कंचे में। बारह कंचे यानी यहाँ पर, तो यहाँ पर हम आंसर लिख देंगे बारह कंचे। फिर देखिए तीन लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं? एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं। एक को यदि हम तीन गुना कर देंगे तो तीन हज़ार मिलीलीटर होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही है। नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। एक कंचे का वजन दस ग्राम है, तो समान वजन के दस कंचों का वजन कितना हो जाएगा? एक कंचे का वजन कितना है? दस ग्राम है। तो अब कंचे कितने कर दिए? दस कर दिए, एक शून्य बढ़ा दिया, तो कितने ग्राम हो जाएगा? सौ ग्राम हो जाएगा। सौ ग्राम हो जाएगा आंसर। एक कंचे का वजन, वजन है ना, और दस कंचे का वजन तो सौ ग्राम हो जाएगा। आगे है मिठाई के एक टुकड़े का वजन पचास ग्राम है। ऐसे ही दस टुकड़ों को एक डिब्बे में रखा गया है। उस डिब्बे में कितने वजन की मिठाई रखी गई है? तो मिठाई के एक टुकड़े का वजन कितना है? पचास ग्राम है। ऐसे ही दस टुकड़े एक डिब्बे में रखे गए हैं, तो एक का वजन कितना है? पचास ग्राम है। तो दस रखी गई हैं तो उनका वजन कितना हो जाएगा? पाँच सौ ग्राम हो जाएगा। एक शून्य बढ़ा दिया ना, तो ये हो जाएगा आंसर। पूरा लिखेंगे आप, मिठाई के एक टुकड़े का वजन पचास ग्राम है, इसलिए दस टुकड़े का वजन दस गुना करने पर प्राप्त होगा, यानी पचास गुणा दस यानी पाँच सौ ग्राम। मिठाई के एक डिब्बे का वजन पचास ग्राम है। एक डिब्बे में एक किलोग्राम मिठाई के टुकड़े रखे गए हैं, तो उस डिब्बे में कितनी संख्या में मिठाई रखी गई है? संख्या जब भी हमको निकालना होता है तो बड़ी माप को ऊपर लिखना होता है, छोटी माप को नीचे लिखना होता है।
एक हज़ार, एक किलोग्राम यानी एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम। और एक टुकड़ा कितने ग्राम का है? पचास ग्राम। तो देखिए ये एक शून्य से एक शून्य और पाँच दूनी दस और शून्य लगा देंगे तो कितने मिठाई हो जाएंगी? बीस, बीस मिठाई रखी जाएंगी। आगे है, एक पानी की टंकी में 500 लीटर पानी भरा है, उस पानी से 20 लीटर वाली कितनी बाल्टियां भरी जा सकती हैं? 500 लीटर पानी भरा हुआ है, 20 लीटर वाली बाल्टियां भर रहे हैं तो भाग देना पड़ेगा। 20 दूनी 40 हो गया, फिर बचा 10, उतारे शून्य, 20 पंचे 100 हो गया। तो 100 मतलब कितनी बाल्टियां भरी जा सकती हैं? 25 बाल्टियां भरी जा सकती हैं। आगे है, यदि एक रुपए के 25 सिक्कों का वजन 200 ग्राम है तो ऐसे ही 50 सिक्कों का वजन कितना होगा? 25 सिक्कों का वजन कितना हो गया? 200 ग्राम। 25 सिक्कों का वजन कितना हो गया? वजन बराबर 200 ग्राम। सिक्कों का वजन निकालना है 50 सिक्कों का, तो 25 में 2 का गुणा करने पर कौन प्राप्त होता है? 50 प्राप्त होता है। तो क्या हो जाएगा? 50 सिक्कों का वजन, सिक्कों का वजन जब हम बाईं तरफ हमने 2 का गुणा किया तो यहाँ भी हम 2 का गुणा कर देंगे, 200 दूनी 400 ग्राम हो जाएगा। 50 सिक्कों का वजन कितना हो जाएगा? 400 ग्राम हो जाएगा। आगे ग्यारहवां प्रश्न है, यदि 2 किलोग्राम टमाटर को सुखाने पर 100 ग्राम सूखा टमाटर पाउडर बनता है तो 1 किलोग्राम सूखा टमाटर पाउडर बनाने के लिए कितने किलोग्राम टमाटर को सुखाना होगा? तो देखिए दो किलोग्राम, दो किलोग्राम टमाटर से कितना बन रहा है? 100 ग्राम बन रहा है। तो 2 किलोग्राम टमाटर से 100 ग्राम बन रहा है। अब हम एक शून्य यहाँ बढ़ा देंगे तो 20 किलोग्राम टमाटर से कितना बन जाएगा? 1000 ग्राम बन जाएगा। 1000 ग्राम ही तो हमें बनाना था ना। 1000 ग्राम यानी 1000 ग्राम यानी 1 किलोग्राम, तो यहाँ हो जाएगा 1 किलोग्राम। तो 1 किलोग्राम कितने किलोग्राम टमाटर की जरूरत पड़ेगी? 1 किलोग्राम सूखा बनाने के लिए 20 किलोग्राम टमाटर की आवश्यकता होगी। ये हमारा आंसर है। फिर आगे देखिए, निम्नलिखित जानकारी को पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। चावल 100 ग्राम, आटा 100 ग्राम, दाल चावल के भार का एक चौथाई।
तेल 50 ग्राम, चीनी 50 ग्राम, नमक 5 ग्राम, सूखे प्याज 10 ग्राम, सूखे टमाटर 10 ग्राम। अच्छा, आप देखिए प्रश्न, शौर्य 250 ग्राम सामग्री रखना चाहता है, वह क्या-क्या सामग्री रख सकता है? 250 ग्राम में वह क्या-क्या सामग्री रख सकता है? तो देखिए तेल रख लेगा 50 ग्राम और आटा और चावल रख लेगा 100-100 ग्राम। कितना हो जाएगा? 250 ग्राम आटा, चावल और तेल। कितने ग्राम हो गए? 100 ग्राम, 100 ग्राम, 50 ग्राम, 250 ग्राम हो गया। अगला है, शिखर 310 ग्राम सामग्री रखता है, उसे कौन-कौन सी सामग्री रखी होगी? 310 के लिए देखिए ये भी हो गया शामिल, और तो 300 हो गए, फिर 10 के लिए हम इसे शामिल कर लेंगे सूखे प्याज को। क्या हो जाएगा? आटा, चावल, तेल, चीनी और सूखे प्याज, सूखे प्याज। तो देखिए 100 धन 100 धन 50 धन 50 और 10 ग्राम, तो कुल मिलाकर हो गया 310 ग्राम। ये हो गया हमारा आंसर। चौथा प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है, यदि आपको 305 ग्राम सामग्री रखना है तो आप क्या-क्या सामग्री रखेंगे, कितनी कितनी सामग्री रखेंगे। 305 ग्राम है तो देखिए ये 5 ग्राम के लिए हो गया, ये 50 50 और ये 100 और ये 100, तो हो गया चावल, आटा, तेल, चीनी, नमक। तो यहाँ लिख देंगे चावल, आटा, तेल, चीनी, नमक, नमक। अब देखिए क्या हो जाएगा, चावल 100 ग्राम, आटा 100 ग्राम, तेल 50 ग्राम, चीनी 50 ग्राम और नमक है 10 ग्राम। ये हो जाएगा तीन सौ पाँच, सॉरी नमक है 5 ग्राम, 305 ग्राम। ये हमारा आंसर है। एक थैले में सभी सामग्री भरी, भर दी गई, सामग्री का कुल भार ज्ञात कीजिए। सामग्री, पूरी सामग्री भर दी गई, फिर से पूरी सामग्री को हम लेंगे तो ये 100 ग्राम, ये 100 ग्राम, चावल के भार का एक चौथाई है दाल, यानी 100 का एक चौथाई कितना हो जाएगा, 25 ग्राम। 25 ग्राम कौन है, दाल है। और फिर है 50 ग्राम तेल, 50 ग्राम चीनी, और फिर ये पाँच ग्राम नमक, दस ग्राम सूखे प्याज, दस ग्राम टमाटर, ये हो गया पच्चीस ग्राम, ये हो गया एक सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ पच्चीस और तीन सौ पचास। तो कुल मिला के कितना हो जाएगा? तीन सौ पचास ग्राम। पूरा लिखेंगे, थैले में सभी सामग्री भर दी जाए तो उनका भार तीन सौ पचास ग्राम हो जाएगा। आगे सोलहवें नंबर का प्रश्न है, एक आइसक्रीम बॉक्स 50 सेंटीमीटर लंबा, 50 सेंटीमीटर ऊंचा, 50 सेंटीमीटर चौड़ा है। इस आइसक्रीम बॉक्स में 5 सेंटीमीटर लंबी, 5 सेंटीमीटर चौड़ी, 5 सेंटीमीटर ऊंची वाली कितनी आइसक्रीम रखी जा सकती है? तो देखिए, आइसक्रीम की जब भी हम संख्या लेते हैं तो संख्या कैसे लेंगे? बड़े वाले मान को ऊपर लेंगे तो 50 लंबा, 50 चौड़ा और 50 ऊंचा, 5 लंबा, 5 चौड़ा और 5 ऊंचा। तो देखिए, ये हम कितनी आइसक्रीम निकाल सकते हैं? आइसक्रीम की संख्या है ये, आइसक्रीम संख्या की संख्या। तो देखिए, पाँच एकम पाँच, पाँच धाम पचास, पाँच धाम पचास और पाँच धाम पचास, क्या हो जाएगा? दस धाम सौ और दस का गुणा कर देंगे तो एक हज़ार आइसक्रीम रख सकते हैं। कितनी आइसक्रीम रख सकते हैं? एक हज़ार आइसक्रीम। और ये हमारा आंसर है। सत्रहवां प्रश्न है, देखिए, एक पासा दो सेंटीमीटर लंबा, दो सेंटीमीटर चौड़ा, दो सेंटीमीटर ऊंचा है पासा। एक बॉक्स जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर चौड़ी, चौड़ाई आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है, बॉक्स के ऐसे कितने पासे भरे जा सकते हैं? तो आ जाएगा पासों की संख्या, पासों की संख्या बराबर। तो देखिए, बॉक्स, बॉक्स का आयतन बटे पासे का आयतन, पासे का आयतन। बॉक्स का आयतन क्या हो जाएगा? Eight into eight into eight. पासे का आयतन क्या हो जाएगा? Two into two into two. ये तीनों टू मिलकर एक एट को काट देंगे, आठ अठैया चौंसठ, चौंसठ आ जाएगा पासों की संख्या। तो ऐसे कितने पासे रखे जा सकते हैं? चौंसठ रखे जा सकते हैं। अब अठारहवां प्रश्न है बच्चों, माचिस की डिब्बियों से एक मंच बनाना है। पहली परत बनाने के लिए चौदह माचिस की डिब्बियां उपयोग में लाई जाती हैं। ऐसे ही चार परतें बनाने के लिए माचिस की कितनी डिब्बियां उपयोग में लाई जाएंगी?
तो देखिए मंच बना रहे हैं। पहली परत बनाने के लिए चौदह माचिस की डिब्बियाँ लग रही हैं। तो ऐसे चार परतें हमको बनाना है। तो क्या हो जाएगा? चौदह गुणा चार, चौदह चौके छप्पन, छप्पन डिब्बियाँ, छप्पन डिब्बियाँ उपयोग में आएंगी, उपयोग में आएंगी। आगे उन्नीसवां प्रश्न है, एक हाथी के बच्चे का जन्म का समय नब्बे किलोग्राम वजन है। यदि आपका जन्म के समय वजन तीन किलोग्राम था तो हाथी के बच्चे का जन्म के समय वजन आपके जन्म के समय वजन का कितना गुना था? तो वजन का गुना, वजन का गुना बराबर, तो देखिए नब हाथी के बच्चे का वजन है ज़्यादा वाला लिखेंगे ऊपर नब्बे किलोग्राम, और मनुष्य के बच्चे का जन्म है तीन किलोग्राम, तो तीन तिया नौ शून्य बराबर आ गया तीस किलोग्राम। तो कितने गुना है समय वजन कितने गुना है? तीस गुना है, तीस किलोग्राम नहीं, क्या लिखेंगे यहाँ पर? तीस गुना अधिक वजनदार है हाथी का बच्चा मनुष्य के बच्चे से। अब देखिए बीसवां प्रश्न, यदि एक किलोग्राम अंगूर से किशमिश बनाने का वजन एक बटे तीन है तो किलोग्राम रह जाता है, तो एक सौ पचास किलोग्राम अंगूर से कितनी किशमिश बनाई जा सकती है? तो देखिए एक किलोग्राम, एक किलोग्राम अंगूर से, अंगूर से किशमिश कितनी प्राप्त हुई? एक किलोग्राम अंगूर से किशमिश बनाने उसका वजन एक बटे तीन किलोग्राम रह जाता है, एक बटे तीन किलोग्राम, तो एक सौ पचास किलोग्राम, एक किलोग्राम की जगह हम क्या लिख देंगे? एक सौ पचास किलोग्राम अंगूर से किशमिश बराबर एक बटे तीन में किसका गुणा हो जाएगा? एक सौ पचास का। तो तीन तिया तीन पाँचे पंद्रह और तीन शून्यम शून्य, यानी यहाँ पर आ जाएगा कितनी किशमिश बनाई जा सकती हैं? तो यहाँ पर आ जाएगा पचास किलोग्राम। तो बच्चों आज की यह क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।